पित्रपक्ष में ना तो बाल कटवाने चाहिए ना ही शेविंग करने चाहिए इंटरनेट पर अगर आप साज करें कि पित्रपक्ष तो जोड़े डूस और डूस क्या है या कौन सी गलतियां हमें जो है वो नहीं करने चाहिए तो ये लाइन आपको कई जगा पढ़ने को मिलेगी अब चलिए समझने की कुछ उच करते हैं कि ये बात किसी ने क्यों कहीं होगी या उसके बीच रीजन क्या हो सकता है सबसे पहले जब ये बाते कहीं गई तो तब समय वो था जब घर में नाई आया करते थे और family members को जो है जो salon services मिलती थी वो घर पर मिलती थी दूसरी चीज या तो इका दुका जो है उस गाओं में कोई नाई की दुकान होती थी और सारे mail members इकटे जो है वो जाकर वहाँ line में लगकर जो है वो बालकतवाया करते थे इन ओल पूरा दिन जो है वो इस काम के लिए लग जाता था तभी ये कहा गया कि श्राद के दौरान पित्रपक्ष के दौरान आप ये सब काम ना करें क्यों क्योंकि पित्रपक्ष का जो तरपन या जो करना है तो mail में बजने करना है और अगर वो salon services में busy हो गए तो फिर late हो जाएंगे हम ये जो है वो तरपन करेंगे कब पित्रपक्ष में ब्रावन को खाना खिलाएंगे कैसे इसलिए ये बाते जो है वो कही गई अब आज कि अगर हम बात करें तो salon services जो है वो available है लेकिन आज भी आप अगर जाते हैं तो तकरीबन कुछ समय तोड़ाए घंटे तो आपको लगी जाते हैं तो इस बात को मानना जो है वो बुरा नहीं है कि जिस दिन आप अपने घर में शाद जो है वो कर रहे हैं तो आपको ना तो बाल कटवाने चाहिए ना ही आपको shaving कराने चाहिए क्योंकि पित्रों को इंतजार क्यों करवाना ब्रामन को इंतजार क्यों करवाना These are my thoughts. What are yours? Let me know in the comments.